प्रिय व्यूअर्स, ये SANSKRITI IAS YouTube channel का PT think and solve programme है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत प्रत्येक दिन upsc और स्टेट पीसीएस से संबंधित पांच प्रश्न व्याख्या सहित उत्तर के साथ आपको दिए जाएंगे। हमें आशा है कि ये प्रोग्राम आपकी तैयारी में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने प्रश्नों की श्रृंखला को। दूरसंचार उपकरण एवं सेवा निर्यात संवर्धन परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, इसकी स्थापना दूरसंचार उपकरणों व सेवाओं को विकसित करने और उनके निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए की गई है। दूसरा, यह दूरसंचार क्षेत्र में कार्यरत उपकरण निर्माताओं, सिस्टम इंटीग्रेटर्स, सेवा प्रदाताओं तथा अन्य हितधारकों को सामर्थ्य बनाने के लिए उनका प्रतिनिधित्व करती है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन डी। टीईपीसी द्वारा इंडिया टेलीकॉम 2021 का आयोजन किया गया है। भारत सरकार द्वारा दूरसंचार उपकरण एवं सेवा निर्यात संवर्धन परिषद की स्थापना दूरसंचार उपकरणों व सेवाओं को विकसित करने तथा इनके निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए की गई है। यह परिषद टेलीकॉम हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग, टेलीकॉम सेवा प्रावधान, टेलीकॉम सॉफ्टवेयर एवं कंसल्टेंसी सहित पूरे टेलीकॉम परितंत्र को पूर्ण करती है। यह दूरसंचार क्षेत्र में कार्यरत उपकरण निर्माताओं, सिस्टम इंटीग्रेटर्स, सेवा प्रदाताओं तथा अन्य हितधारकों को सामर्थ्य बनाने के लिए उनका प्रतिनिधित्व करती है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही हैं, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। फिशिंग कैट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व एशिया की मध्यम आकार की जंगली बिल्ली है। दूसरा, इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में सुभेद के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। तीसरा, आर्द्रभूमि के क्षेत्रफल में होने वाली कमी इनकी आबादी के लिए गंभीर खतरा है। चौथा, यह भारत मुख्य रूप से सुंदरवन के मैंग्रोव जंगलों, हिमालय की तलहटी, गंगा, ब्रह्मपुत्र नदी घाटियों तथा पश्चिमी घाटों में पाई जाती है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, दो और चार, बी केवल दो, तीन और चार, सी केवल एक, तीन और चार, डी केवल दो और चार। सही उत्तर है ऑप्शन सी। फिशिंग कैट दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया की मध्यम आकार की जंगली बिल्ली है। इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में लुप्त प्राय के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। आर्द्रभूमि के क्षेत्रफल में होने वाली कमी इनकी आबादी के लिए गंभीर खतरा है। इस कारण से पिछले दशक में इनकी संख्या में तीव्र गति से कमी हुई है। फिशिंग कैट भारत में मुख्य रूप से सुंदरवन के मैंग्रोव जंगलों, हिमालय की तलहटी, गंगा, ब्रह्मपुत्र नदी घाटियों तथा पश्चिमी घाटों में पाई जाती है। फिशिंग कैट रात्रिचर है तथा मछली के अतिरिक्त मेंढक, क्रस्टेशियन, सांप, पक्षी आदि जैसे जानवरों का भी शिकार करती है। फिशिंग कैट मछली का शिकार करने के लिए निपुण तैराकी भी करती है। इस प्रकार कथन एक, तीन और चार सही हैं, जबकि कथन दो गलत है, इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न की ओर। निष्पादन बजट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह किसी संगठन की प्रत्येक इकाई के लिए संसाधनों की आगत और सेवाओं के निर्गत को प्रदर्शित करता है। दूसरा, इसका उद्देश्य निर्दिष्ट परिणामों के लिए लक्ष्य प्राप्ति के आधार पर सापेक्ष प्रदर्शन की पहचान करना तथा स्कोर करना है। तीसरा, इसे कर्मचारियों को प्रेरित करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जो सकारात्मक परिणामों के प्रति उनकी प्रतिबद्धता में वृद्धि करता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक और तीन, बी केवल दो, सी केवल दो और तीन, डी उपयुक्त सभी। सही उत्तर है ऑप्शन डी। झारखंड सरकार ने पहली बार परिणाम आधारित बजट पेश किया है, जिसमें विभागों को विशिष्ट लक्ष्य तथा उत्तरदायित्व सौंपे गए हैं। इनके परिणामों को आगामी वित्तीय वर्ष के अंत में मापा जाएगा। परिणाम आधारित बजट, जिसे निष्पादन बजट के नाम से भी जाना जाता है, किसी संगठन की प्रत्येक इकाई के लिए संसाधनों की आगत और सेवाओं के निर्गत को प्रदर्शित करता है। इसका उद्देश्य निर्दिष्ट परिणामों के लिए लक्ष्य प्राप्ति के आधार पर सापेक्ष प्रदर्शन की पहचान करना तथा स्कोर करना है। इस प्रकार के बजट का उपयोग सामान्यतः सरकारी निकायों व एजेंसियों द्वारा करदाताओं के धन व संघीय राज्य या स्थानीय सरकारों द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाओं के परिणाम को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। निष्पादन बजट कर्मचारियों को प्रेरित करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जो सकारात्मक परिणामों के प्रति उनकी प्रतिबद्धता में वृद्धि करता है। इस प्रकार उपरोक्त सभी कथन सही है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। Indian medicine pharmaceutical corporation limited के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, इसने अपने उत्पादों के ऑनलाइन विक्रय हेतु सरकारी ई मार्केट पोर्टल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। दूसरा, आईएमपीसीएल आयुष मंत्रालय की एकमात्र सार्वजनिक क्षेत्र की निर्माण इकाई है। उपयुक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है option C. Indian medicine pharmaceutical corporation limited ने अपने उत्पादों की ऑनलाइन विक्रय हेतु सरकारी ई मार्केट पोर्टल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। विदित है कि आईएमपीसीएल आयुष मंत्रालय की एकमात्र सार्वजनिक क्षेत्र की निर्माण इकाई है। इनकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस को की गई थी। सरकारी ई मार्केट पे इसके लिए इकतीस श्रेणियां बनाई गई हैं, जिसके तहत आईएमपीसीएल पोर्टल पर दवाइयों के नाम अपलोड कर सकता है। अब सरकारी क्षेत्र के क्रेता आयुर्वेदिक और यूनानी दवाओं को पोर्टल के माध्यम से खरीद सकते हैं। इनकी कीमतों को अंतिम रूप से वित्त मंत्रालय के अंतर्गत व्यय विभाग द्वारा निर्धारित किया जाता है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही है, इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। बढ़ते हैं अपने अंतिम प्रश्न की ओर। मैत्री सेतु के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, इसका निर्माण फेनी नदी पर किया गया है, जो दक्षिण पूर्वी बांग्लादेश तथा त्रिपुरा के मध्य भारतीय सीमा पर बहती है। दूसरा, यह दक्षिण त्रिपुरा जिले में स्थित सबरूम नगर को बांग्लादेश के रामगढ़ से जोड़ता है। उपरोक्त में से कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना ही दो। सही उत्तर है ऑप्शन सी। मैत्री सेतु का निर्माण फेनी नदी पर किया गया है, जो दक्षिण पूर्वी बांग्लादेश तथा त्रिपुरा के मध्य भारतीय सीमा पर बहती है। यह एक ट्रांस सीमा नदी है, जिसके जल संबंधी अधिकारों को लेकर विवाद चल रहा है। यह एक दशमलव नौ किलोमीटर लंबा सेतु त्रिपुरा राज्य के दक्षिण त्रिपुरा जिले में स्थित सबरूम नगर को बांग्लादेश के रामगढ़ से जोड़ता है। भारत और बांग्लादेश के मध्य बढ़ते द्विपक्षीय और मैत्रीपूर्ण संबंधों के प्रतीक के रूप में इसे मैत्री सेतु का नाम दिया गया है। इसका निर्माण राष्ट्रीय राजमार्ग एवं बुनियादी ढांचा विकास निगम लिमिटेड द्वारा किया गया है। इस प्रकार कथन एक और दो दोनों सही है, इसलिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी।